अवैध तरीके से एविल और प्रतिबंधित डुप्रेनारफिन इंजेक्शन की खेप आगरा से हरियाणा पहुंचाई जा रही थी। दोनों इंजेक्शन को मिलाकर नशे में प्रयोग किया जा रहा था। Haryana state anti narcotics control bureau की टीम ने ट्रांस यमुना इलाके में दबिश देकर एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
Haryana state anti narcotics control bureau की टीम ने आगरा के ट्रांस यमुना इलाके में दबिश देकर एक आरोपी को गिरफ्तार किया। छलेसर स्थित गोदाम पर छापा मारकर 36 पेटी एविल इंजेक्शन और 1500 प्रतिबंधित इंजेक्शन बरामद किए हैं। टीम आरोपी को अपने साथ ले गई। यह कोई पहला मामला नहीं है जब दूसरे प्रदेश की पुलिस टीम ने दवाओं के अवैध कारोबार में किसी को गिरफ्तार किया है। विगत दिनों Haryana anti narcotics control bureau ने झज्जर जिले में साहिल राठी और सुमित को एविल और प्रतिबंधित डुप्रेनारफिन इंजेक्शन के साथ गिरफ्तार किया था। दोनों ने पूछताछ में बताया कि एविल और प्रतिबंधित इंजेक्शन फिरोजाबाद के दिनेश से लेकर आते थे। इसके बाद आपूर्ति करते थे। उन्होंने इंजेक्शन की सप्लाई करने वाले अन्य लोगों के भी नाम बताए। इस पर टीम ने 9 नवंबर को दिनेश को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ में उसने बताया, नगला रामबल ट्रांस यमुना का गौरव गुप्ता इंजेक्शन देता है। वह इनको साहिल राठी और सुमित उर्फ चिंटू के पास लेकर जाता था। Haryana anti narcotics control bureau ने नगला रामबल में छापा मारकर गौरव गुप्ता को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की पूछताछ में पता चला कि गौरव छलेसर स्थित गोदाम से ही सारा माल लोड कराता था, कोई लाइसेंस नहीं ले रखा था। एंटी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सहायक उपनिदेशक बलिंदर सिंह, दारोगा विनोद कुमार, कुलदीप और आरक्षी उपकार के साथ आरोपी को कस्टडी रिमांड पर लेकर टीम आई थी। ट्रांस यमुना थाना पुलिस औषधि निरीक्षक कपिल शर्मा और प्रशासन की टीम के साथ गोदाम पर छापा मारा। विवेचक बलिंदर सिंह के अनुसार गोदाम से 36 पेटी एविल और 1500 प्रतिबंधित डुप्रेनारफिन इंजेक्शन बरामद किए गए हैं। पुलिस अब गौरव गुप्ता के नेटवर्क से जुड़े लोगों से पूछताछ करेगी। कई लोगों पर शिकंजा कस सकता है। SEA NEWS के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।